हलो एबरीवन वेलकम बैक तो गेंट टेग केंड आज है आप लोगों का डे 29 तो डे 29 गे कोश्चन सौल करने से पहले में आपको अपको अपरक डे 28 का पॉश्चन का आंसर बता देता हूं तो यह आपका कुश्चन था और इसका अंसर है आपका सी वुके कि आपको इस समझ में आ गया होगा है ना इसका सेब क्या रहेगा 48 पॉजिशन पर ओके चलो कॉश्चन नंबर 29 टी ट्वंटी इट कंप्लेट 29 पर चलते हैं इस बैरी बैरी गुड कॉश्चन और आइकन से इंपोर्टेंट वन है ना यह इंपोर्टेंट कॉश्चन है आपक औखी श्यालो इसमें क्या गित अनबर 2023 इस रिटन वन साइड आप दा क्लास्रूम है ना वन साइड आप दा क्लास्रूम में लिखा हुआ है यह विन्डू इस्टायल आप नंबर संट के लिखा हुआ है ना इस यू वर तू स्टेंड ओन दा आफ दा विन्डू अधर आप दा बिंडो खड़े रहोगे तो आपको क्या दिखेगा कि एक लाइन अगर मैं यहां पर ड्रोव कर दूँ एक लाइन तो जस्ट इसको ऐसे पलट देना है और वी कें से और वी कें से की अगर मेरर इमेज इन जसे मेरर इमेज इन रिवर्स ओडर ठीक है रिवर्स ओडर ओके यह चीज़ आप आराम से समझ पाओगे कि बिंडो के एक साइड खड़े हो आप है ना इफ यू वर टू स्टेंड ऑन अधर साइड ऑप दा बिंडो है ना दूसरी साइड बिंडो के टो आपको वो नंबर कैसा देखेगा ठीक है तो आपको नेमबर आशे उलटा देखेगा है ना उलटा मदलब एक से पलड़त होगे ना तो आपको त्यसकंट गई इस टाइप से आपको देखेगा है ना और मेरर इमेज से स्बस्टश ओडर है ना चालो इस दूशन भी क्या यहां पर क्या बताया था वें लुकिंगे तुन थी तुरू दिक्कत नहीं है इस पेसियल आप खुद विजुलाइज करोगी कि यहां पर वह उस्टाइज से 3D में मैं बताऊं का लेकिन नेक्स्ट टाइम में यहां पर विंडो बना पाता आपके लिए फिर वहां पर न से टरन होगी है ना से टरन होगी बिंडो तो ऐसा आपको 2023 इस फॉर्मेंट में दिखेगा जस्ट इसका उल्टा है ना ओके मेरा इमेज एंड रिवर्स ओड़ा ओके चलते हैं होंबर्क की ओर 29 का आपको होंबर्क की ओर चलते हैं बहुत ही प्यारा कोश्चन है यह ना आपको समझ में आ रहा होगा मजा भी आ रहा होगा बाए बाए और बेस्ट